हेलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे इस All-in-one चैनल में दोस्तों इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे इस महीने की सभी सरकारी करमचारियों की जो सैलरी है वो 31 मई को क्रेडिट नहीं होगी एक नया ओफिस मेमोरेंडम आया है जिसके थूँ यह बताया गया है कि इस मई इक इसको नहीं आएगी दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल बटन दबाके सब्सक्राइब किजिए जिससे कि आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपके पास मिलता रहे चलिए दोस्तों देखते हैं तो मेमोरेंडम यह देखिए आप ज तो जो बैंक की जो स्ट्राइक है 30 और 31 को उसकी वएस से उस चीज को ध्यान में रखते हुए यह निड़ने लिया गया है कि 31 मई को जो सेलरी ट्रांसफर होती हुँओ Central Government Employees सभी Central Government Employees को उससे पहले हो जाए जिससे कि किसी को कोई दिक्कत ना हो तो आप देख सकते हैं कि इसमें लिखा है कि May Not Get Processed for the month of May 2018 which is due for the 31st May 2018 May Not Get Processed resulting in delay of dispersal of salary to Central Government Employees तो उसका क्या है उन्होंना कहा है कि अगर सेलरी 31 को नहीं होगी तो उसके जहब पे जिससे कि किसी भी बंदे को परिशानी ना हो due to strike necessary instruction may be issued to all the PAOs, CDDOs to upload salary payment files with NPB date as 29th May 2018 last working of the banks तो 39th तारी को salary जो है upload हो जाएगी तो 31 की बजाए जो salary आपकी 39 को आ जाएगी और यह सारे के सारे authorities जो भी उन सबको जो है latest by 25th May 2018 सबको पहुँच गई है जिससे कि इस हरताल को ध्यान में रखते हुए आपकी salary जो है जिससे कि सबको salary proper time पे मिल सके तो दोस्तो आपको अगर यह वीडियो पसंद आई तो like, share, subscribe कीजिए और thank you